नमस्कार, आप देख रहे हैं Siyasat ka Khel. यूपी के बड़े माफिया बाहुबली नेता अभय सिंह पर सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने एक बार फिर भरोसा जताया है। 2022 यूपी विधानसभा चुनाव के मिशन के तहत समाजवादी पार्टी ने अपने बाहुबली पूर्व विधायक अभय सिंह को बड़ी जिम्मेदारी सौंपी है। सपा ने क्षत्रिय समाज को अपने पाले में लाने के लिए बाहुबली पूर्व विधायक अभय सिंह को अब बड़ी जिम्मेदारी दे दी है। सपा के पूर्व विधायक अभय सिंह का अवध और पूर्वांचल की राजनीति में बड़ा दबदबा माना जाता है। अभय सिंह 2012 यूपी विधानसभा चुनाव में अयोध्या जिले के गोसाईगंज विधानसभा चुनाव में सपा से विधायक चुने गए थे। माफिया से नेता बने अभय सिंह यूपी में क्षत्रिय समाज के लोकप्रिय नेता के तौर पर जाने जाते हैं। बाहुबली अभय सिंह सोशल मीडिया पर भी काफ़ी एक्टिव हैं और उनके काफ़ी समर्थक भी हैं। क्षत्रिय समाज को समाजवादी पार्टी से जोड़ने के लिए अब सपा मुखिया अखिलेश यादव ने अभय सिंह को बड़ी जिम्मेदारी दी है ताकि 2022 यूपी विधानसभा चुनाव में क्षत्रिय समाज समाजवादी पार्टी के साथ खड़ा रहे। बाहुबली अभय सिंह पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव के करीबी माने जाते हैं। माफिया से नेता बने बाहुबली अभय सिंह लग्जरी गाड़ियों के काफ़ी शौकीन हैं। उनके पास एक से बढ़कर एक महंगी गाड़ियां हैं। आपको बता दें कि 2022 यूपी चुनाव रण में उतरने से पहले बाहुबली पूर्व विधायक अभय सिंह ने पांच डिफेंडर गाड़ियों को बुक कर दिया है और ये गाड़ी लगभग ढाई करोड़ की कीमत की बताई जा रही है। सपा मुखिया ने अपने बाहुबली पूर्व विधायक अभय सिंह को बड़ी जिम्मेदारी सौंपी है। देखते हैं कि यह जिम्मेदारी बाहुबली माफिया अभय सिंह निभा पाते हैं या नहीं, लेकिन उनके ऊपर अखिलेश यादव ने एक बार फिर भरोसा जताया है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।